नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. आज फिर मैं आपके साथ अपने यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आए हुए मैसेज का जवाब देना चाहूँगा। आपके आंसर का जवाब देने से पहले आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को अच्छे से देखते हैं और मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज भी लिखते हैं, व्हाट्सएप पर भी आप मैसेज लिखते हैं और मैं कोशिश करता हूँ कि आपके जो क्वेश्चन है उनका रिप्लाई अपनी वीडियो के माध्यम से ज़रूर दूँ। वैसे तो मैं जितनी भी वीडियो बनाता हूँ हर एक वीडियो में आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करता हूँ। अब इसमें सबसे पहले जो मैसेज है वो है दिव्या जी का। इन्होंने लिखा है what should be the colour of north east kitchen. देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी किचन नॉर्थ ईस्ट जोन में बनी हुई है तो सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि आपकी किचन में रेड कलर नहीं होना चाहिए, येलो कलर नहीं होना चाहिए। आपकी किचन नॉर्थ ईस्ट जोन में बिल्कुल गलत है। यहाँ पर किचन आने से घर के अंदर बेवजह के परिवार में झगड़े होते रहते हैं और देर सवेर ऑपरेशन होने के कारण भी बन जाते हैं। आप अपनी किचन को नॉर्थ ईस्ट से हटाकर साउथ ईस्ट जोन में, साउथ जोन में लेकर जाएंगे तो आपको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। घर के अंदर हेल्थ भी अच्छी होगी और वेल्थ भी हमेशा अच्छी रहेगी। आपकी किचन नॉर्थ ईस्ट जोन में है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप किचन के अंदर से गर्मी को कम करें। गर्मी को कैसे कम कर सकते हैं, इसके लिए कलर तो गर्मी को कम नहीं करेगा, हाँ, लेकिन यह है कि कलर करने से उस जोन का वो कलर आ जाता है तो किचन का इफेक्ट कम हो जाता है। आपकी किचन नॉर्थ ईस्ट जोन में बनी हुई है तो आप यहाँ पर ऑफ वाइट कलर भी कर सकते हैं और लाइट ब्लू आसमानी कलर भी कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले जो ज़रूरी है, कलर से भी पहले जो ज़रूरी है, किचन की गर्मी को किचन से बाहर निकालना। इसके लिए आप किचन के अंदर एग्जॉस्ट फैन लगाएं। एग्जॉस्ट फैन आपका हैवी ड्यूटी का होना चाहिए और प्रॉपर तरीके से चलना चाहिए। जब आपकी किचन में खाना बनता है, जो गैस जलती है, जो गर्मी पैदा होती है, वो एग्जॉस्ट फैन उस गर्मी को बाहर निकाल देता है। इसी के साथ आप अपने यहाँ पर चिमनी भी ज़रूर लगाएं। चिमनी आपकी प्रॉपर तरीके से चलनी चाहिए। और साथ में मैं आपको कहना चाहूँगा, आप अपने यहाँ पर किचन के अंदर एसी लगवा सकते हैं तो वो और भी अच्छी बात है, लेकिन ध्यान रखना किचन में जब आप एसी लगाएं तो उसका आउटडोर नॉर्थ ईस्ट जोन में नहीं लगाना चाहिए। इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी किचन का वास्तु दोष काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। यानी आपने नॉर्थ ईस्ट जोन को ठंडा रखना है, गर्मी कम से कम बनने देनी है। एसी चलता है तो गर्मी कम होती है। एग्जॉस्ट फैन चलता है तो जो किचन के अंदर गर्मी होती है वो एग्जॉस्ट फैन उस गर्मी को बाहर फेंक देता है। ऐसे ही चिमनी भी किचन के अंदर जो गर्मी बनती है, जो स्मेल बनती है, उस स्मेल को, गर्मी को बाहर फेंक देती है। तो आप ये उपाय अपने यहाँ पर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑस्कर मोली डोली जी का। इन्होंने लिखा है ईस्ट या वेस्ट में मेन डोर का प्लान दिखाई। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है जिसमें ईस्ट फेसिंग भी प्लॉट के बारे में बताया है, जिसमें मेन गेट कहाँ पर, किस दिशा में, किस जोन में लगाना चाहिए। ऐसे ही ईस्ट फेस के बारे में भी बताया, वेस्ट फेस के बारे में भी बताया। आप मेरी वीडियो देख लीजिएगा, उसमें आपको मेन गेट के बारे में क्लियर हो जाएगा कि मेन गेट किस दिशा में लगना चाहिए। Next question S R Patel ji ने लिखा है, उपाय तो बताया नहीं। इन्होंने मेरी वीडियो देखी है vastu tips for kitchen in north east zone. देखिए, मैंने अभी नॉर्थ ईस्ट जोन में किचन के बारे में बताया है। आप मेरे इन पॉइंट्स को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा और मैंने अपनी हर एक वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा उपाय बताने की कोशिश की है। हो सकता है आपको मेरी इस वीडियो में ज़्यादा उपाय ना मिले हो, आप मेरी दूसरी वीडियो भी ज़रूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनोज जी का। इन्होंने लिखा है, सर साउथ ईस्ट डायरेक्शन में स्टेयर्स हैं और उसके नीचे जॉइंट बाथरूम और टॉयलेट है, क्या इसमें कोई दिक्कत है? अगर है तो उपाय बताएं। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, साउथ ईस्ट में आपकी स्टेयर्स बनी हुई है और उसके नीचे जो आपकी टॉयलेट बनी हुई है वो टॉयलेट अच्छी नहीं है। टॉयलेट यानी अटैच टॉयलेट और बाथरूम, क्योंकि साउथ ईस्ट जोन में जब भी पानी का काम होता है तो घर के अंदर बीमारी आती है और स्टेयर्स के नीचे जब भी टॉयलेट बनती है तो वहाँ पर टॉयलेट का फ्लोर लेवल हमेशा ही नीचा रखा जाता है। मैक्सिमम घरों के अंदर देखने में आता है जब स्टेयर्स के नीचे टॉयलेट बनाते हैं तो वहाँ उस टॉयलेट का फ्लोर लेवल और फ्लोर लेवल से नीचा होता है, वहाँ पर गहराई में टॉयलेट बना दी जाती है। यदि आपके यहाँ साउथ ईस्ट में टॉयलेट बनी हुई है तो आपके घर से बीमारी जाने का नाम नहीं लेगी। आपका पैसा बीमारी में बहुत ज़्यादा खर्च होगा और आपके यहाँ जो पैसा रूटीन में आना चाहिए वो पैसा भी रूटीन में नहीं आता। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने साउथ ईस्ट में स्टेयर्स के नीचे बनी हुई टॉयलेट को ज़रूर हटाएं और वहाँ का फ्लोर लेवल इक्वल करें। ऐसा करने से आपको रिलीफ भी मिलेगा और आपकी समस्या धीरे धीरे करके दूर होती चली जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन शिवांक जी का। इन्होंने लिखा है what kind of business we can do in north west facing shop. देखिए शिवांग जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी शॉप नॉर्थ वेस्ट फेसिंग है, उसके अंदर आप जो काम करना चाहते हैं वो काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अंदर का जो सेटअप है, यानी जो भी काम आप करें उसका सेटअप एज पर वास्तु होना बहुत ज़रूरी है। फिर भी मैं आपको एक पॉइंट ज़रूर बताना चाहूँगा, आपकी शॉप नॉर्थ वेस्ट फेसिंग है तो आपको अपने शटर के ऊपर सिल्वर कलर या वाइट कलर का पेंट ज़रूर कराना है। फ्रंट का एरिया नीट एंड क्लीन होना चाहिए और आपकी शॉप की जो नॉर्थ ईस्ट की वॉल है, यानी फ्रंट नॉर्थ कॉर्नर से ईस्ट कॉर्नर तक नॉर्थ ईस्ट की जो वॉल है वो आपकी लाइट वेट की होनी चाहिए और साउथ वेस्ट की वॉल आपकी हैवी होनी चाहिए, हैवी स्टोरेज और डिस्प्ले होनी चाहिए।
इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप नॉर्थ वेस्ट फेसिंग शॉप के अंदर कोई भी काम कर सकते हैं। Next question Rakshak logistic private limited का। इन्होंने लिखा है, हमारा plot size 28 feet by 41 feet north east facing है और ईस्ट साउथ ईस्ट में भी रोड है। साउथ वेस्ट में गार्डन का ओपन प्लॉट है। वेस्ट नॉर्थ में अदर प्रॉपर्टी है। इसमें कंस्ट्रक्शन किस तरह से करना है आप एडवाइस दें या यूट्यूब पर आपका कोई हाउस नक्शा है तो बता दें। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा जी, आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके प्रॉपर तरीके से एडवाइस ज़रूर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है वीएस ट्रेडर्स का। इन्होंने लिखा साउथ वेस्ट में रसोई है, क्या उपाय करने चाहिए। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी साउथ वेस्ट में रसोई है, किचन है, तो साउथ वेस्ट की किचन को अच्छा नहीं माना जाता। लंबे समय से साउथ वेस्ट की किचन का यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके यहाँ कोई ना कोई ऐसी लाइलाज बीमारी आ जाएगी जिसका इलाज होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आपके यहाँ इस तरह की दिक्कत आ रही है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपनी किचन को साउथ वेस्ट से हटाकर साउथ में, साउथ ईस्ट में ज़रूर बनाएं। साउथ वेस्ट कॉर्नर में आप स्टोर बनाएं या मास्टर बेडरूम बनाएंगे तो वो आपके लिए हमेशा ही फ़ायदेमंद रहेगा। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आप फ्लैट के अंदर रहते हैं, आप अपनी किचन को नहीं बदल सकते, तो जो आपकी किचन है, किचन का फ्लोर लेवल यदि बाहर के फ्लोर लेवल से नीचा है तो उस फ्लोर लेवल को आप दो से तीन इंच ऊंचा ज़रूर कराएं और किचन के अंदर गर्मी ना बनने दें। एग्जॉस्ट फैन का प्रॉपर इस्तेमाल करें, चिमनी का प्रॉपर इस्तेमाल करें। ऐसा करने से आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। हाँ, एक बात और कहना चाहूँगा, आपकी किचन साउथ वेस्ट में है, किचन के अंदर खाना बनाते हुए आपका फेस ईस्ट की ओर होना चाहिए। इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें और किचन के अंदर क्रीम कलर का पेंट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है सीता जी का। इन्होंने लिखा है, आपने सही कहा है। इन्होंने जो मेरी वीडियो देखी है, vastu remedies पिता और पुत्र की आपस में क्यों नहीं बनती। सीता जी, मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ, आपने मेरी वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से देखा, समझा। आपके यहाँ इस तरह की समस्या आ रही है तो जो उपाय मैंने अपनी इस वीडियो में बताए हैं वो उपाय आप अपने यहाँ पर करेंगे तो विश्वास कीजिए आपकी समस्या का हल जरूर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मनसा जी ने लिखा है, sir can I build staircase in south east corner, stairs from east to west and turn towards west to east, please advice. देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आप स्टेयर्स साउथ ईस्ट जोन में बना रहे हैं, वो ईस्ट से वेस्ट की ओर लेकर जा रहे हैं और फिर वेस्ट से ईस्ट की ओर लेकर आ रहे हैं, तो ऐसे स्टेयर्स आप साउथ ईस्ट जोन में बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ध्यान रखना है, जब आप साउथ ईस्ट में स्टेयर्स बनाएं तो वो स्टेयर्स आपकी साउथ वॉल के साथ बन रही है, क्योंकि ईस्ट से वेस्ट की ओर जा रही है और फिर वेस्ट से ईस्ट की ओर आ रही है, तो पूरी स्टेयर्स आपकी साउथ की दीवार के साथ बन रही है। तो ऐसे में आपने ध्यान रखना है, जो आपका अपना मेन गेट है वो साउथ ईस्ट जोन में ईस्ट वॉल पर नहीं होना चाहिए।
और एक ख़ास बात बताना चाहूँगा, जब आप स्टेयर्स साउथ ईस्ट जोन में बनाते हैं तो यहाँ का फ्लोर लेवल आपका अंदर का यानी जो बनी हुई बिल्डिंग है उसके फ्लोर लेवल के बराबर होना चाहिए। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। और जब स्टेयर्स आप यहाँ पर बनाते हैं तो स्टेयर्स से जब आप ऊपर फ्लोर पर जाते हैं तो आप अपने घर की जो एंट्रेंस है वो ईस्ट सेंटर से करेंगे या ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर करेंगे तो ये स्टेयर्स आपको कभी भी कोई नुकसान नहीं देगी और हर फ्लोर की जो एंट्रेंस है वो आपकी बहुत ही बढ़िया हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं भूषण जी का। इन्होंने लिखा है नॉर्थ वेस्ट के साइड अगर डोर हो तो चलेगा क्या? ऑफिस साइज 10 फीट बाई 23 फीट, यानी इनका अपना ऑफिस है और नॉर्थ वेस्ट के साइड इनका अपना गेट है। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, नॉर्थ वेस्ट साइड में यदि नॉर्थ वॉल पर आपका गेट है तो वो गेट आपका गलत है, वो डोर आपका गलत है। और डोर आपका नॉर्थ वेस्ट में वेस्ट वॉल की तरफ है तो वो डोर आपका बिल्कुल सही है। उस डोर का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। नॉर्थ वेस्ट में नॉर्थ वॉल पर आपके ऑफिस का डोर है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप मेहनत तो बहुत ज़्यादा करेंगे, उसका फल आपको प्रॉपर तरीके से नहीं मिलेगा। कहीं ना कहीं आपका क्लाइंट आपसे नाराज़ रहेगा। आप अपने क्लाइंट के लिए कितना ही कुछ क्यों ना कर लें, फिर भी आपके क्लाइंट की तसल्ली नहीं होती। ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा जो आपका अपना डोर है वो डोर आपका ग्रे कलर का, आसमानी कलर का होना चाहिए। ऐसा करने से आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन राजेंद्र जी का, इन्होंने लिखा है give for north facing shop whether late mother photo be placed in a shop. इनकी अपनी शॉप नॉर्थ फेसिंग है और इन्हें अपने मदर की फ़ोटो लगानी है तो वो फ़ोटो कहाँ लगानी चाहिए? देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, जो व्यक्ति जा चुके हैं, जिनका शरीर पूरा हो चुका है, उनकी फ़ोटो साउथ वॉल पर साउथ वेस्ट की ओर लगानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं लता जी का। इन्होंने लिखा है sir what if Sintex tank in on south west roof. क्या साउथ वेस्ट में सिंटेक्स की टैंक रख सकते हैं पानी के लिए? देखिए मैं आपको कहना चाहूँगा आप साउथ वेस्ट में पानी का टैंक रख सकते हैं, लेकिन पानी के टैंक का जो कलर होना चाहिए वो आपका वाइट कलर होना चाहिए। दूसरी बात जो आपने ध्यान रखनी है, साउथ वेस्ट में पानी का टैंक रखना अच्छा माना जाता है, शुभ माना जाता है, लेकिन वहाँ पर पानी की लीकेज होती है या पानी ओवरफ्लो होता है तो उसे वास्तुशास्त्र में गलत माना जाता है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा आप साउथ वेस्ट में पानी का ओवरहेड टैंक रखते हैं तो वहाँ पर ना तो पानी की लीकेज होनी चाहिए, ना ही पानी ओवरफ्लो होकर छत पर बहना चाहिए। इस बात का ध्यान रखेंगे तो आप साउथ वेस्ट में पानी का ओवरहेड टैंक रख सकते हैं। आप अपने घर के प्रति, अपने फैक्ट्री के प्रति, अपने ऑफिस के प्रति और भी आपकी अपनी क्वेरी है तो आप मेरे से पर्सनली एडवाइस भी ले सकते हैं। उसके लिए आप अपनी साइट का लेआउट प्लान भेजकर ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सर्विसेज हमारी पेड रहेगी, चार्जेबल रहेगी। आप वास्तुशास्त्र में रुचि रखते हैं और वास्तु सीखना चाहते हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक सिंपल सरल हिंदी भाषा में लिखी गई है। इसे आप अच्छे तरीके से समझकर अपने यहाँ छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।